Hey guys, welcome back to Gyanvarsha. आज हम लोग डिस्कस करेंगे LAW OF INDEPENDENT ASSORTMENT के बारे में। लास्ट वीडियो में हम डिस्कस कर चुके हैं लॉ ऑफ सेग्रीगेशन के बारे में। देखिए, लॉ ऑफ सेग्रीगेशन में मोनो हाइब्रिड क्रॉस वगैरह सब कुछ अच्छी तरीके से पढ़ लिया था, उसमें टेस्ट क्रॉस वगैरह सब कुछ हमने क्लियर कर लिया है। अगर आपने वो वीडियो नहीं देखी है तो मैं वीडियो के एंड में लिंक दे दूंगी, आप वहाँ जाके वो वीडियो देख लीजिएगा। तो चलिए स्टार्ट करते हैं LAW OF INDEPENDENT ASSORTMENT से। देखिए, LAW OF INDEPENDENT ASSORTMENT को समझने से पहले आपको डाई हाइब्रिड क्रॉस का नॉलेज होना चाहिए। जैसे लॉ ऑफ सेग्रीगेशन को समझने से पहले हमने मोनो हाइब्रिड क्रॉस के बारे में पढ़ा था, ऐसे ही LAW OF INDEPENDENT ASSORTMENT को पढ़ने से पहले हमें डाई हाइब्रिड क्रॉस को समझना है। ठीक है, तो चलिए स्टार्ट करते हैं पहले डाई हाइब्रिड क्रॉस के बारे में। देखिए, मोनो हाइब्रिड का मतलब क्या था, मैंने बताया था आपको, जब हम टी के टॉलनेस की बात करेंगे तो टॉल प्लांट भी होंगे और शॉर्ट प्लांट भी होंगे। जब क्रॉस कराया तो कैपिटल टी स्मॉल टी आ गया। ठीक है, तो ये एक मोनो मीन्स एक करेक्टर, हाइब्रिड मीन्स उनका हाइब्रिड बना। डाई हाइब्रिड का आप मतलब समान निकालिए क्या होगा, डाई मीन्स दो, दो करेक्टर होंगे और उनका हाइब्रिड होगा। ठीक है, आपको अच्छी तरीके से एक एक चीज़ समझ आएगी, बस आप ध्यान से सुनिए। देखिए, दो करेक्टर क्या लिए मेंडल ने, उन्होंने येलो येलो कलर लिया और राउंड सीड ली। ठीक है, सीड ली, उसका येलो कलर और राउंड हो वो, दैट इज मेंडल ने कल, सीड का कलर लिया और सीड का शेप लिया। समझ आया? तो येलो एंड राउंड डोमिनेंट था, ग्रीन और रिंकल जो है रिसेसिव था। ठीक है, जब उन्होंने क्रॉस कराया, पहले आप इनके गैमीट्स बनाइए, मैंने आपको गैमीट्स बनाना बता दिया है। तो इसके गैमीट क्या बनेंगे, कैपिटल आर और स्मॉल कैपिटल वाई। इसके गैमीट्स क्या बनेंगे, स्मॉल वाई स्मॉल आर। जब इन दोनों का गैमीट्स का फ्यूजन होगा आपस में तो क्या बन के आएगी हमारी F one generation, capital Y small Y capital R small R, that is F one generation. समझ आया? पेरेंटल जनरेशन है ये, ये एफ वन जनरेशन है, F one generation first filial generation. ठीक है, अब देखिए इसे अगर हम फिनोटिपिकली देखेंगे एफ वन जनरेशन को, तो ये आपको कैसी दिखेगी, round and yellow, round and yellow seed दिखेगी आपको। समझ आ रहा है आपको, क्योंकि येलो क्या है, डोमिनेंट है, और राउंड क्या है आपका, डोमिनेंट। समझ आई इतनी बात? अब ये, अब आप मुझे बताइए, ध्यान से सुनिए, अब आप मुझे बताइए क्या मैं इसे हाइब्रिड कह सकती हूँ या नहीं, डाई हाइब्रिड कह सकती हूँ या नहीं? बिल्कुल कह सकती हूँ। डाई मीन्स दो, दो करेक्टर दिख रहे हैं, hybrid means capital Y small Y capital R small R. ठीक है, ये हाइब्रिड हो गया। आप मुझे बताइए क्या मैं इसे हाइब्रिड कह सकती हूँ? इसे आप मुझे बताइए, ये जो मैंने ये लगाया है बॉक्स, क्या मैं इसे हाइब्रिड कह सकती हूँ? नहीं, मैं इसे हाइब्रिड नहीं कह सकती। क्यों? क्योंकि इसमें कैपिटल वाई दिखा रखे हैं दोनों। Hybrid means capital Y small Y, capital R small R. समझ आया? हाइब्रिड मीन्स। अच्छा आप बताइए, आप मुझे, क्या मैं इसे हाइब्रिड कह सकती हूँ? नहीं कह सकती। क्यों? क्योंकि इसमें दोनों स्मॉल आर आ गए। समझ आया? तो मैं इसे हाइब्रिड नहीं कह सकती।
क्या मैं इसे हाइब्रिड कह सकती हूँ? आप मुझे बताइए। बिल्कुल मैं इसे हाइब्रिड कह सकती हूँ, ठीक है। आप मुझे बताइए क्या मैं इसे हाइब्रिड कह सकती हूँ? नहीं, मैं इसे भी हाइब्रिड नहीं कह सकती क्योंकि इसमें दोनों कैपिटल आ रहे हैं। समझ आ रहा है? हाइब्रिड मतलब समझ आया? ये हाइब्रिड है आपका। फर्स्ट फिलियल जनरेशन आपकी क्या आई अगर आप फिनोटिपिकली देखेंगे, राउंड एंड येलो सीड, ठीक है। अब देखिए आपको याद होगा हमने एफ टू जनरेशन कैसे बनाई थी। फर्स्ट जो एफ वन जनरेशन आई थी उसकी ही सेल्फिंग कराई थी, तब हमारी एफ टू जनरेशन आई थी। तो इसका मतलब अगर हम इसकी सेल्फिंग कराएंगे तो हमारी एफ वन जनरेशन आएगी। बात समझ आ रही है आपको? हमारी एफ वन जनरेशन कैसे आएगी? जब हम इसकी सेल्फिंग कराएंगे। तो इसकी सेल्फिंग के लिए आपको इसके गैमीट्स बनाने होंगे। गैमीट्स बनाना वैसे तो मैंने आपको बताया है, लेकिन मैं आपको इसका डिटेल में बताती हूँ इसके गैमीट्स कैसे बनेंगे। देखिए इसके लिए आपको थोड़ी सी सेल साइकिल की नॉलेज होनी चाहिए, अगर नहीं है तो भी कोई बात नहीं, मैं आपको यहाँ पर समझाऊंगी। देखिए मैंने देखिए पहले यहाँ देखिए आप, यहाँ पे स्पेस नहीं है, यहाँ देखिए अगर राउंड की बात करें हम, राउंड एंड रिंकल्ड की, रिंकल्ड की, तो कैपिटल आर सपोज कीजिए क्रोमोसोम नंबर वन पर है ये चीज़, क्रोमोसोम नंबर वन पर है, तो ये एक क्रोमोसोम पे प्रेजेंट होगा राउंड और फर्स्ट क्रोमोसोम पे रिंकल्ड होगा, ठीक है। अगर हम बात कर रहे हैं येलो और ग्रीन की, सपोज कीजिए क्रोमोसोम नंबर टू है, तो ये एक क्रोमोसोम पर होगा येलो और ये एक क्रोमोसोम पे होगा, क्योंकि टू के भी तो एक पेरेंटल से आएंगे ना, एक फादर से आएगा और एक मदर से आएगा, समझ रहे हैं आप। देखिए सुनिए, मैंने आपको ये चीज़ वैसे बेसिक्स में डिस्कस किया था, एक फादर से आएगा एक मदर से आएगा, ठीक है। तो इस तरीके से आप पे ट्वेंटी थ्री पेयर्स होते हैं। तो अगर ये रिंकल्ड है, ये रिंकल्ड है, तो ये, ये क्या होगा आपका रिंकल्ड, और क्या होगा ये आपका wrinkled and green, wrinkled and round, ठीक है। जैसे ये येलो है तो ये क्या होगा ग्रीन, ठीक है। अगर ये क्रोमोसोम नंबर वन पर है तो एक क्रोमोसोम पे अगर आपका राउंड है तो दूसरे पे ग्रीन होगा, अगर एक पे राउंड है तो दूसरे पे आपका रिंकल्ड होगा, अगर एक पे आपका येलो है तो दूसरे पे आपका ग्रीन होगा, ठीक है। तो अब हम नेक्स्ट चलें। देखिए अब ध्यान से सुनिए, देखिए ये इन्होंने क्रोमोसोम दे रखे हैं। अब क्योंकि ये एस फेज से होके आया होगा तो सिस्टर क्रोमेटिड बन गई होगी, तो ये एस फेज में डुप्लीकेशन हो गया है। एस फेज में क्या हो गया है, डुप्लीकेशन। तो देखिए आर का तभी आपको ये क्या दिख रहा है, क्रोमेटिड दिख रही है आपको, ऐसे दो ये क्रोमेटिड दिख रही है, सिस्टर क्रोमेटिड, ठीक है। R capital R small R capital Y small Y. अब देखिए एनाफेज फर्स्ट में होमोलोगस क्रोमोसोम सेपरेट होते हैं, ध्यान से सुनिए, एनाफेज फर्स्ट में होमोलोगस क्रोमोसोम सेपरेट होते हैं। तो क्योंकि कैपिटल आर और स्मॉल आर होमोलोगस हैं, क्योंकि क्रोमोसोम वन पर ही है, कैपिटल आर क्रोमोसोम वन पे एक पेरेंट, एक फादर की पे होगा और एक मदर की पे होगा, समझ रहे हैं आप। तो क्योंकि ये होमोलोगस हैं, ध्यान से सुनिए, क्योंकि ये होमोलोगस हैं तो ये सेपरेट होंगे।
एनाफेज फर्स्ट में होमोलोगस क्रोमोसोम सेपरेट होते हैं, तो एक में कैपिटल आर आ जाएगा, एक में स्मॉल आर आ जाएगा। इन द सेम वे एक में कैपिटल वाई आ जाएगा, एक में स्मॉल वाई आ जाएगा। अब ये बाई चांस की बात है कि कैपिटल आर के साथ कैपिटल वाई आएगा या कैपिट स्मॉल आर के साथ कैपिटल वाई आएगा। अब यहाँ पर केस लेके चल रहे हैं पहले कि कैपिटल आर के साथ कैपिटल वाई आया, सपोज कीजिए। तो देखिए जब एनाफेज फर्स्ट हो गई, अब दोबारा एनाफेज सेकंड आएगी। एनाफेज सेकंड में जो आपके देखिए ये आपके सिस्टर क्रोमेटिड हैं, ठीक है, आर की बात कर रही हूँ मैं, कैपिटल आर है सपोज, कैपिटल आर आपको ऐसे देखना, तो ये जो एक सेंट्रोमियर से अटैच है ना, तो ये सेपरेट होंगे, समझ आया। सिस्टर क्रोमेटिड सेपरेट होते हैं एनाफेज सेकंड में। जब एनाफेज सेकंड में सिस्टर क्रोमेटिड सेपरेट होंगे तो कैपिटल आर के साथ कैपिटल वाई चला गया, एक एक कैपिटल आर के साथ ये वाले के साथ ये वाई आ गया, समझ आया, क्योंकि एक एक चलेगा ना, ये एक लाइन इधर के वाई के साथ चली गई, ये इधर के साथ वाई के साथ चली गई, कैपिटल आर कैपिटल गैमीट्स बन गए। Same small R small Y ये इसमें आ गए, स्मॉल आर स्मॉल वाई इसमें आ गए, तो फोर गैमीट्स बन गए, मियोसिस हुई। तो अब ध्यान से सुनिए, ध्यान से सुनिए, मेटाफेज फर्स्ट में अगर सपोज कीजिए कैपिटल आर के साथ स्मॉल वाई गया है, कैपिटल आर के साथ होमोलोगस क्रोमोसोम सेपरेट होंगे, तो कैपिटल आर के साथ सपोज कीजिए कैपिटल वाई ना जाके स्मॉल वाई चला गया, सपोज कीजिए यहाँ तो कैपिटल वाई के हमने स्टडी की, अगर स्मॉल वाई चला गया तो वही चीज़ capital R small Y, capital R small Y, small R capital Y, small R capital Y. I hope आपको ये चीज़ समझ आई होगी, ठीक है। अगर नहीं आई तो मैं आपको तरीका बताती हूँ, कुछ नहीं कीजिएगा आप, आप कैपिटल आर लिखिएगा, सपोज कीजिए कैपिटल आर लिखिए आपने, capital Y small Y, capital Y small Y, capital R लिखा आपने, कैपिटल वाई स्मॉल वाई, ठीक है। ऐसे ही स्मॉल आर लिखिएगा, कैपिटल वाई स्मॉल वाई, समझ आया। तो देखिए कैसे बनाएंगे आप, capital R capital Y, capital R small Y, small R capital Y, small R small Y, चार गैमीट्स बन गए। ये अगर उस तरीके से ना बने आप पे तो आप इस तरीके से बना लीजिएगा, कुछ नहीं करना आपको, capital Y capital R, capital Y small R, small Y capital R, small Y small R, चार गैमीट्स मेल के बन गए और चार गैमीट्स फीमेल के बन गए। पुनीट स्क्वायर के थ्रू आप लिख लेंगे। और आप क्या है, अब इन जो गैमीट्स होते हैं रैंडम फ्यूजन होता है ना, तो सपोज कीजिए कि अब ये सारे फ्यूज में हम देखेंगे capital Y capital capital Y capital R capital Y capital R के साथ फ्यूज करेगा तो क्या मिलेगा, capital Y capital Y capital R capital R. ये आप इस तरीके से पूरा पुनीट स्क्वायर बना लेंगे तो टोटल सिक्सटीन आ जाएंगे आप पर। कितने नंबर आ जाएंगे टोटल सिक्सटीन। ये चीज़ समझ आई। तो अगर हम फिनोटाइप रेशियो देखना चाहें, इसका अगर हम फिनोटाइप रेशियो देखना चाहें तो हमें nine is to three is to three is to one मिलेगा। ध्यान से सुनिए, nine is to three is to three is to one, ये क्या है?
नाइन आपको मिलेंगी फिनोटिपिकली मैं बता रही हूँ, नाइन आपको क्या मिलेंगी, round with yellow, round with yellow seed. Nine क्या मिलेंगी देख लीजिए, आप गिन लीजिए, round yellow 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 round yellow, total nine है, आप गिन लीजिए। अगर ये थ्री क्या है, राउंड तो है लेकिन ग्रीन है, राउंड तो है लेकिन ग्रीन है, ये थ्री जो है, ठीक है। अब आप गिन लीजिए, राउंड तो है ग्रीन है, राउंड तो है ग्रीन है, राउंड तो है ग्रीन है, थ्री हो गई। ये थ्री क्या है नेक्स्ट, ये नेक्स्ट थ्री क्या है, रिंकल्ड येलो, देखिए एक दो तीन, समझ आया, रिंकल्ड लेकिन येलो। ये क्या है, जो एक बची है वो है रिंकल्ड ग्रीन, समझ आई आपको। Nine is to three is to three is to one आपको रेशियो मिलेगा फिनोटिपिकली। अभी हम जीनोटिपिकली बात नहीं कर रहे, हमने वहाँ अगर हम मोनोहाइब्रिड क्रॉस की अगर मैं आपसे पूछूं तो क्या आपको फिनोटिपिकली रेशियो मिला था, क्या आप मुझे बता सकते हैं आपको क्या रेशियो मिला था, three is to one ratio मिला था आपको, ठीक है। यहाँ क्या मिल रहा है, nine is to three is to three is to one, याद रखिएगा ये रेशियो। अब अगर हम बात करें यहाँ पर जीनोटिपिक रेशियो की, जीनोटिपिक रेशियो देखिए, जीनोटिपिक रेशियो जो आपको मिलेगा वो मिलेगा one is to one, one is to one is to one, two four two one two one, one two one, देखिए ऐसे याद रखिए, one two one two four two one two one, कैसे आप याद रखेंगे ध्यान रखें, मैं आपको बताती हूँ, बहुत शॉर्ट तरीका है इनका। देखिए राउंड, देखिए आप पहले क्या कीजिएगा, आप पहले तीनों तीन बार कैपिटल आर लिख लीजिएगा, कैपिटल आर लिख लिया तीन बार। अब ध्यान से सुनिए क्या करना है आपको, capital Y small Y capital Y small Y capital Y, नहीं नहीं, तीन बार कैपिटल आर लिख लिया आपने, ठीक है। फिर आप क्या कीजिएगा, capital Y capital Y capital Y small Y small Y small Y, समझ आया। तीन बार पहले आपको ध्यान से देखिए, तीन बार आपको पहले तीन देखिए, तीन बार आपको कैपिटल आर लिखना है, तीन बार कैपिटल आर लिख लिया आपने। फिर क्या करना है, उन तीनों में एक बार कैपिटल वाई कैपिटल वाई इसी सीक्वेंस में लिखना है, capital Y small Y small Y small Y, ठीक है। फिर आप क्या कीजिएगा, फिर नेक्स्ट थ्री देखिएगा, ये कैपिटल आर स्मॉल आर लिखना है, कैपिटल आर स्मॉल आर, पहले आपने कैपिटल आर कैपिटल आर लिख लिया, उसके बाद कैपिटल आर स्मॉल आर लिखना है, और उसके बाद लिखना है आपको स्मॉल आर स्मॉल आर, समझ आया। कैपिटल आर स्मॉल आर के साथ यही तीन फिर जो जोड़ दीजिएगा, capital Y capital Y capital Y small Y small Y small Y, ऐसे ही स्मॉल वाई स्मॉल आर तीन बार लिख लीजिएगा, दो, फिर तीन बार लिख दीजिएगा capital Y capital Y capital Y small Y small Y small Y, और रेशियो क्या आएगा one is to one two one, देखिए याद वन टू वन two four two one two one. समझ आया? टोटल सिक्सटीन कॉम्बिनेशन बने थे आपके, जिसमें से एक था आपका राउंड येलो, ठीक है। फिर राउंड येलो फिनोटिपिकली बात है ये, ये बात है जीनोटिपिकली। देखिए ये फिनोटिप की बात है और ये बात है जीनोटिप की, जीनोटाइप की। अगर आपसे पूछा जाए capital R capital R Y capital Y capital Y कितने हैं, तो आप कहेंगे वन, ठीक है। अगर आपसे पूछा जाए कि राउंड येलो कितने हैं, वो तो आपको नाइन मिल जाएंगे, ठीक है। लेकिन अगर आपसे पूछा जा रहा है कैपिटल आर कैपिटल आर और कैपिटल वाई कैपिटल वाई कितने हैं, तो आप कहेंगे वन। समझ आया कैसे? आपको बस कुछ नहीं करना, इस तरीके से तो आप लिख लेंगे ना easily, one two one two four two one two one. समझ में आया? तो देखिए इस चीज़ से, इस रिजल्ट से क्या पता लगता है, it is evident that each pair of contrasting character behaves independently. हर जो कॉन्ट्रास्टिंग करेक्टर है इंडिपेंडेंटली बिहेव कर रहा है and bears no association with a particular character. देखिए इसका मतलब समझिए, इसका मतलब क्या है। देखिए इसका मतलब ये है कि हर करेक्टर अपना बिहेव कर रहा है। लाइक जो राउंड है वो एसोसिएट नहीं है सिर्फ और सिर्फ येलो के साथ। राउंड आपने देखा, राउंड रिंकल सीट के साथ भी आ रहा है, तो मीन्स राउंड करेक्टर अपना पर्टिकुलरली बिहेव कर रहा है, वो एसोसिएटेड नहीं है कलर के साथ। समझ में आया? राउंड आपके ग्रीन कलर के साथ भी आएगा, राउंड आपका किसके साथ, येलो कलर के साथ भी आएगा। समझ में आया इस LAW OF INDEPENDENT ASSORTMENT का मतलब? अब आप एक बार पूरा लॉ ऑफ पढ़िए, इसको क्या है लिखा हुआ है। देखिए it was deduced from Mendel's experiment with dihybrid cross. Dihybrid cross आपको समझ आया? डाई हाइब्रिड समझ आया? Capital Y small Y capital R small R, ये आया। इसका ही सेल्फिंग करा दो तो डाई हाइब्रिड क्रॉस, ये डाई हाइब्रिड है आपका, ठीक है। A cross that involves the analysis of two independent traits. Independent traits कैसे होगा? जैसे हमने यहाँ पर सीड का कलर और सीड का शेप लिया, ठीक है। कोई भी दो इंडिपेंडेंट ट्रेट्स लेने हैं। आपने देखा कलर जो है डिपेंडेंट नहीं है शेप से, क्योंकि आप देख खुद देखा ना आपने कि जो येलो कलर आ रहा था, अब देखिए जो आपका ये येलो कलर आ रहा था, ठीक है, ये येलो कलर जो आ रहा है वो ग्रीन के साथ भी, जो येलो कलर आ रहा है वो रिंकल्ड सीड के साथ भी आ रहा है और राउंड सीड के साथ भी आ रहा है, तो इंडिपेंडेंट है, मतलब दोनों करेक्टर्स एक दूसरे पे डिपेंड नहीं है, तो इंडिपेंडेंट ट्रेट्स है, ठीक है। इस टर्म्ड एज डाईहाइब्रिड क्रॉस। अब देखिए लॉ सुनिए, the this law state that in dihybrid cross assortment of one gene occurs independently of the non of the other non allelic gene at the time of gametogenesis, जब गैमीट की फॉर्मेशन हुई तब। Because of such an independent assortment of non allelic genes new combination of characters are produced in the offspring. इसीलिए तो हमें फिनोटिपिकली इतने रेशियोज देखने के लिए मिले nine is to three is to three is to one, and genotypic क्या रेशियो मिला है हमें वन इज टू वन टू, देखिए ऐसे याद रखिएगा one two one two four two one two one. और बस ये याद मत रखिएगा, ये भी याद रखिएगा ये किस तरीके से लिखने हैं आप, ठीक है।
आई होप आपको ये चीज़ें अच्छी तरीके से क्लियर हुई होगी LAW OF INDEPENDENT ASSORTMENT की। देखिए आप क्वेश्चंस की चिंता मत कीजिए, मैं क्वेश्चंस अभी एक दो वीडियो और लाइक आपका को डोमिनेंस रह गया है, ठीक है, को डोमिनेंस, कुछ डोमिनेंस के क-, वो रह गए हैं, एक्सेप्शंस, इनकम्प्लीट डोमिनेंस जैसे आपका रह गया है, इन सबको डिस्कस कराने का तो हम क्वेश्चंस भी धीरे धीरे लेंगे साथ में, तो क्वेश्चंस की आप, अ, चिंता मत कीजिए। आप पहले कंसेप्ट्स क्लियर कीजिए, क्योंकि कंसेप्ट्स क्लियर करना मेंडल जेनेटिक्स में बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, तभी आप क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हैं उसमें। अगर आपको कोई डाउट हो Gyanvarsha query at the rate Gmail dot com पर आप मेल करके पूछ सकते हैं। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो आप लाइक कर सकते हैं, एज वेल एज कमेंट में भी मेंशन किया कीजिए। लाइक मुझे भी पता लगता है कि मैं अगर आप लोगों को अच्छी तरीके से समझा पा रही हूँ कि नहीं पा रही चीज़ें। ये जो मटेरियल है मैं Gyanvarsha Telegram चैनल पर अपलोड कर दूँगी। अगर कोई डाउट हो तो आप इवन दो मुझे कमेंट में भी मेंशन करके पूछ सकते हैं, ठीक है। अगर आपको पसंद आए तो आप हमारे चैनल को भी सब्सक्राइब कर सकते हैं। Thank you.